इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Fexy Oral Suspension आमतौर पर बच्चों को एलर्जी की स्थिति के कारण होने वाले लक्षणों जैसे है बुखार, अर्टिकेरिया यानी कि पित्ती, कंजंक्टिवाइटिस यानी कि आंखों में लालीपन और खुजली और जुकाम का इलाज करने के लिए दिया जाता है। इन लक्षणों में आंखों में से पानी आना, नाक बहना, छींके आना और खुजली आने सहित अन्य लक्षण शामिल हैं। डॉक्टर द्वारा निर्धारित खुराक और तरीके से भोजन के साथ या भोजन के बिना अपने बच्चे को मुंह द्वारा Fexy Oral Suspension दें। इसे अकेले या अन्य दवाओं के साथ लेने की सलाह दी जा सकती है। Fexy Oral Suspension की कुछ शुरुआती खुराक लेने के बाद एलर्जिक लक्षण कम हो सकते हैं। गंभीर एलर्जी की स्थिति के मामले में आपके बच्चे को एक या दो सप्ताह के लिए दवा लेना जारी रखना पड़ सकता है। यदि आपका बच्चा सेवन के 30 मिनट के भीतर उल्टी करता है तो बच्चे को शांत कराएं और वही खुराक दोबारा दें। हालांकि अगर अगली खुराक का समय हो गया है तो डबल खुराक ना लें। दवा का सेवन करने से कुछ मामूली और अस्थायी साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं, जैसे मिचली आना, उल्टी, चक्कर आना, नींद आना और सिर दर्द। आदर्श स्थितियों में ये साइड इफ़ेक्ट अपने आप कम हो जाने चाहिए, लेकिन यदि ये प्रभाव बने रहते हैं और आपके बच्चे को परेशान करते हैं तो देर किए बिना अपने बच्चे के डॉक्टर से परामर्श करें। यदि आपका बच्चा किसी इलाज पर है या किसी दवा, प्रोडक्ट या भोजन से एलर्जी है तो अपने बच्चे के डॉक्टर को बताएं। अगर आपके बच्चे को हृदय, लिवर, किडनी की कोई समस्या है या समय से पहले जन्म हुआ था तो डॉक्टर को बताएं। इलाज में किसी भी जटिलता से बचने के लिए अगर पहले कभी आंत में गड़बड़ी, कुपोषण, वजन संबंधी समस्याएं और थायराइड से जुड़ी समस्याएं हुई हैं तो इस बारे में डॉक्टर को बताना चाहिए। पूरा मेडिकल इतिहास जानने से आपके बच्चे के डॉक्टर को खुराक बदलने में और आपके बच्चे के समग्र इलाज को बेहतर बनाने में मदद मिलेगी। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।